बड़ी खबर के साथ करते हैं शराब बंदी को लेकर बिहार में उत्पात, विभाग और पुलिस टीम लगातार कारेवाई कर रही है और इसी कड़ी में जब टीम पटना की गांधी मैदान थाना लाकी की लोधी पुर में सिथ रेलवे क्वार्टर में छापेमारी करने पहुची तो उन पर हमला कर दिया गया दरसल पुलिस को रेलवे क्वार्टर में शराब पाठी के जाने की गुपत जवानकारी मिली थी इसके बाद गांधी मैदान पुलिस मौके पट्षा फेमारी करने पहुची जहां पुलिस ने कई शराबियों को पुलिस ने पकड़ कर गाड़ी में बैठाया इसी दौरान के लोग हंगावा करने लगे पुलिस टीम पर हमला कर दिया हमले में लाग घूसे से पुलिस की जम कर पिचाई की गए और शराबिय को छоडा पट कर भाग नीकले मर की असा है समय चार पुलिस करमी को गंभियु जोट आई है हमले कि मामले में पुलिस ने कई लोगों को हिरासत में लिया मामली की जाच कि जा रही है बिजनस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनस प्लान दिखाईए करके पूछते हैं बिजनस प्लान कैसे करना है इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें पूलिस टीम पर हमला कर दिया था है पूरा पूरा हमला कर दिया था है कितने लोग होंगे मोटा में पुजिश्टी साथ में कुछ नेता टाइप के लोग भी थे हैं पूलिस टीम पर ही हमला किया गया क्या कुछ जानकारी इस पूरे मामले को लेकर पूर साथ साल पूरे होने के हैं इसी को और अच्छी तरह से प्रभावित बनाने को लेकर पूलिस करवाई करती मजर आ रहे हैं इसी दर्मियान गुप सुचना के आधार पर गांधी मेंधान ठाने की पूलिस उनको सुचना मिली थी कि यहां सराब की पाती चल रही है जिस दर्मियान जो है उन लोग जो है डलबल के साथ गांधी महिदान थाना च्छेते इलाके में चाह सराब की पाटी चल लए थी वहां पहुंची जहां पर सराब की पाटी कर रहे है बीस से पचीस की संख्या में रहे यह वोको द्वारा जो है उनके साथ बत्सोलुकी की जा प्रकाश देखे बड़ी बात ये है कि खाकी का खौफ में ही है यही वज़े है कि शराब बंदी के बावजूद शराब पाटी की जाती है साथी पुलिस कर्मियों पर ही हमला कर दिया जाता है ऐसे वे जाच कहां तक पहुँची है बिजनस लोन के लिए बैंक गए तो बिजनस प्लान दिखाईए करके पूछते है बिजनस प्लान कैसे करना है इसे प्रैक्टिकली सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें